ये है आम ज़िंदगी और ये है मिंटॉस ज़िंदगी। मिंटॉस खाओ, दिमाग की बत्ती जलाओ। अभी जो वीडियो है मैं इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि मैंने देखा है कि बहुत सारे लोग जो स्मार्ट वॉच का heart rate sensor है उसे ऑब्जेक्ट के ऊपर यूज़ कर रहे हैं। देखते रहिए। सबसे पहले जो टेक्नोलॉजी है उसके बारे में समझते हैं। Photoplethysmography, PPG. आसान शब्दों में कहें तो जब जो भी स्मार्ट वॉचेज़ आप यूज़ कर रहे हैं उसे आपने अपने रिस्ट में पहना है, उसके बाद में जब आप जो हार्ट रेट का ऑप्शन है उसे एनेबल करते हैं तो जो sensor है बेसिकली एलईडी लाइट, आपने देखा होगा ब्लिंक होता है। अब ये जो लाइट है ये स्किन में पेनिट्रेट होता है प्लस रिफ्लेक्ट होता है, लेकिन हमारा जो ब्लड है वो इस लाइट को ऑब्जर्व करता है। तो जब लाइट रिफ्लेक्ट होके वापस आती है, जो एल्गोरिदम है वो कैलकुलेट करता है कि कितना कम हुआ है। उस बेसिस पर आपका जो पल्स काउंट है वो स्मार्ट वॉचेस मेजर करते हैं। अब आपने देखा होगा ज़्यादा करके जो ग्रीन लाइट है वो यूज़ किया जाता है, क्योंकि जो ग्रीन लाइट है हमारा जो ब्लड है वो उसे ज़्यादा एब्जॉर्ब करता है, जो वेवलेंथ है उसे। अब देखिए यहाँ पर मेरे पास है ये Huawei Watch GT5 जो कि एक प्रीमियम लेवल का स्मार्ट वॉच है। इसमें जो sensor यूज़ किया गया है इसकी जो क्वालिटी है ये भी काफ़ी बढ़िया है। I guess अलग अलग क्वालिटी के सेंसर्स अवेलेबल है। तो मैंने इसे हाथों में पहन लिया है और जो हार्ट रेट है उसे मैंने एक्टिवेट कर दिया है। अब ये मेरा हार्ट रेट को मेजर कर रहा है। अगर आप यहाँ पर ध्यान से देखें तो नीचे देख सकते हैं कि जो ग्रीन लाइट है वो ब्लिंक हो रहा है और इस तरीके से मेरा जो हार्ट रेट है ये मेजर कर रहा है। चेक करने के लिए ये मशीन यूज़ करते हैं तो ये तकरीबन 76 दिखा रहा है एंड यहाँ पर है 74, 74, 74, 72, 71, 71। तो ऑलमोस्ट आइडेंटिकल रिजल्ट्स मिल रहा है। अब बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि जो हार्ट रेट है इसे एनेबल करते हैं और ऑब्जेक्ट के ऊपर रखते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ पर रख दिया है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ये काम नहीं कर रहा है। मतलब ये कि जो रिफ्लेक्शन है वो या तो नहीं आ रहा है या तो 100% आ रहा है। अब बहुत कुछ जो sensor है उसकी क्वालिटी पर भी डिपेंड करता है। अच्छे क्वालिटी का sensor अगर होगा तो बढ़िया तरीके से काम करने वाला है, बट इन मोस्ट केसेस जो सेंसर्स होते हैं ये आपको ऑलमोस्ट एक्यूरेट रिजल्ट्स ही देने वाले हैं, चाहे वो अच्छे क्वालिटी का हो या फिर लो क्वालिटी का हो। बट जनरली अगर लो क्वालिटी का sensor होगा तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरे यहाँ पर बहुत सारे बाल हैं, तो वैसे सिचुएशन में जो हार्ट रेट है वो सही तरीके से काम नहीं करता है। ये देखिए ऑरेंज के ऊपर मैं इसे ट्राई करता हूँ, इसे मैंने यहाँ पर रख दिया है और जो हार्ट रेट है वहाँ पे जाके ये देखिए यहाँ पर ये एक्चुअली जो हार्ट रेट है उससे मेजर कर रहा है। इसका ये मतलब नहीं है कि जो ऑरेंज है इसमें बीट्स है, बल्कि जो sensor है वो डिटेक्ट कर रहा है कि जो लाइट है वो रिफ्लेक्ट हो रहा है। अब ये इसलिए क्योंकि जो ऑरेंज है इसकी जो प्रॉपर्टी है ये एक तरह से जो ह्यूमन स्किन है उसे मिमिक करता है, खास करके अगर ये sensor की बात करें तो। अब ये जो sensor है ये डिटेक्ट नहीं करता है कि ह्यूमन है या नहीं, ये सिर्फ जो लाइट रिफ्लेक्ट हुआ है उसे मेजर करता है और कोई ना कोई आपको ऐसा ऑब्जेक्ट मिल जाएगा जिस पर ये जो sensor है ये काम करेगा। अब फॉर एग्जांपल ये जो बॉल है इसके ऊपर भी अगर मैं रखूँ तो देखते हैं कि क्या होता है।
यस, ये देखिए यहाँ पर भी जो sensor है ये काम कर रहा है। अगेन यहाँ पर इसका ये मतलब नहीं है कि ये जो बॉल है इसके अंदर हार्ट बीट है। और इन मोस्ट केसेस आप देखेंगे कि जो रिजल्ट्स है वो कांस्टेंट रहता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं। तो I am sure अब आप जो टेक्नोलॉजी है किस तरीके से काम करता है ये समझ गए होंगे। और ये जो स्मार्ट वॉचेज़ है इसे आप अपने हाथों में पहनेंगे। लेकिन एक चीज़ आप मुझे बताइए कि क्या इंसान को स्टूपिड बनना चाहिए डिवाइसेस को और भी स्मार्ट बनाने के लिए? कमेंट्स करके मुझे ज़रूर बताइए। और प्रोडक्ट का लिंक, मतलब कि मिंटोस का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। देखते रहिए।